छोटी मोटी भूख में अगर कुछ Crispy खाने का मन कर रहा है तो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले पानी चाहिए। तो हमने यहाँ पर एक कटोरी पानी ले लिया। सारा मेजरमेंट हम कटोरी से करने वाले हैं। तो एक कटोरी पानी के अंदर हमने यहाँ पर एक कटोरी ही ले लिए हैं एक आलू के लच्छे। एक बड़ा सा आलू लेके मैंने यहाँ पर आलू को धोकर ग्रेट कर लिया था। तीन से चार पानी मैंने अच्छे से यहाँ पर वॉश कर लिया था, जिससे उसका स्टार्च निकल जाए। आलू का स्टार्च निकालना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब जो पानी में हमने आलू के लच्छे अच्छे से फैला दिए हैं, अब इसमें हम यहाँ पर डाल रहे हैं आधा कटोरी चावल का आटा और आधा कटोरी हम यहाँ पर डालेंगे गेहूँ का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप यहाँ पर चावल के आटे के बजाय पूरा नाश्ता गेहूँ के आटे से ही बना सकते हैं। चावल के आटे से बस थोड़ा सा जो नाश्ता है ना वो सुपर Crispy हो जाएगा। Crispy हो तो जाएगा पर गेहूं के आटे से इतना नहीं होगा। तो हमने शुरुआत में आधा कटोरी पानी लिया था, तो इसमें हम आधा कटोरी पानी दोबारा से ऐड कर रहे हैं। पानी हमें यहाँ पर धीरे धीरे ही डालना है, मतलब कि हाथ रोक कर डालना है, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, क्योंकि हमने आटे में यहाँ पर ऐड किए हैं आलू के लच्छे, यानी kacche aalu के लच्छे, तो ये पानी रिलीज़ करते हैं। तो बाद में जो हमारा ये बैटर है ये लिक्विड ही ना हो जाए, उस हिसाब से हमें यहाँ पानी धीरे धीरे ही डालना है। मतलब यह है कि जितनी नीड या ज़रूरत हो उतना ही पानी हमें साथ के साथ इसमें डालना है। तो यहाँ पर देखिए हमने आटे में पानी को जो है अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर रहे हैं। उसके बाद हम इसमें यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड कर रहे हैं, क्योंकि मुझे पानी अभी भी बहुत कम लग रहा था। अच्छे से चमचा घुमाने में मुझे यहाँ परेशानी हो रही थी, तो मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है। इसलिए मैंने आपको बोला कि पानी यहाँ पर धीरे धीरे ही डालें, जिससे आपको सही अंदाज़ा रहे, जिससे हमारा जो बैटर है ज़्यादा रनी ना हो जाए। अब इस बैटर में कुछ फ्लेवर देने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर ऐड कर रहे हैं एक मीडियम साइज़ का प्याज, यानी कि प्याज ज़्यादा नहीं है, ना ज़्यादा ना कम, इतना प्याज डालना है बारीक कट कर कर। साथ में मैं यहाँ दस से बारह कड़ी पत्ते डाल रही हूँ, आधा चम्मच मैं यहाँ पर कच्चा जीरा डाल रही हूँ और साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। दो से तीन हरी मिर्ची बारीक कट कर कर डाली है फ्लेवर के लिए, यानी तीखेपन के लिए। और अगर ये नाश्ता बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो आप यहाँ पर मिर्ची अपने हिसाब से बैलेंस करके डालें, यानी कि जितना बच्चा खाते हैं या तो मिर्ची स्किप कर दीजिए या फिर एक ही हरी मिर्च बारीक कट करके डालें। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स दे देंगे। बहुत कम मिर्च मसालों का ये इंस्टेंट बनने वाला कुरकुरा चटपटा सा नाश्ता है। और साथ में हम यहाँ पर सिर्फ एक पिंच इनो डाल रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पर खाने वाला मीठा सोडा भी ऐड कर सकते हैं या फिर इसके बिना भी बना सकते हैं। बस इससे जो नाश्ता है थोड़ा फूला फूला बनेगा। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में बहुत थोड़ा सा तेल लिया, यानी एक चमचा तेल लिया है। इसको मैंने यहाँ मीडियम टू हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया। उसके बाद छोटे चमचे से मैं यहाँ पर एक एक चमचा बैटर इस तेल में डाल रही हूँ। तो ऐसा कोई शेप का यहाँ पर कोई फंडा नहीं है, आप जैसे डालेंगे ये अपने आप ही शेप ले लेता है। और डालने के कुछ सेकंड बाद ये देखिए हल्के से जब ये नीचे से सीख जाए, यानी हल्का से सुनहरे हो जाए, उसके बाद आप इसको पलट दीजिए। हल्का फुल्का Crispy कुरकुरा सा नाश्ता है। अगर आप कचौरी, पकौड़ी, समोसे, पकौड़े खाने के शौकीन हैं तो ये आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो इंस्टेंट अगर कुछ Crispy कुरकुरा बनाने की सोच रहे और समझ में नहीं आ रहा क्या बनाए, या घर में अचानक से मेहमान आ जाए, तो आप इस नाश्ते को पाँच मिनट में बना के उन्हें खिला सकते हैं।
सच में आपसे वो इसकी रेसिपी पूछे बिना घर से जाने वाले नहीं हैं। बस इसी तरीके से सारे बैटर में से हम फटाफट यहाँ पर नाश्ता बना लेंगे। और सबसे बड़ी बात है, इसमें आपको कोई हाथ गंदे होने की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको चमचे से बहुत इजीली बना पाएंगे। इजी सा नाश्ता है, कम मिर्च मसालों का, ना भिगोना ना पीसना, झटपट बनने वाला, ऊपर से सुपर Crispy बनता है। और यकीन माने दोस्तों, अगर आपको लग रहा है ये समोसे कचौरी पकौड़ी से कम है तो ऐसा नहीं है, ये उनको टक्कर देने वाला नाश्ता है। तो रेसिपी अगर आपको इंटरेस्टिंग लगी हो तो आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Hello friends, केवल दो आलू के इस्तेमाल से आज हम बनाने वाले हैं चटपटा और स्वादिष्ट नाश्ता। और हाँ, ये नाश्ता ना तो पूरी है ना कचौरी, बिल्कुल डिफरेंट नाश्ता है, एकदम आसानी से झटपट बन जाता है, चाहे सुबह की जल्दबाजी हो या फिर टाइम की कमी हो। तो दो kacche aalu हमने यहाँ पर लेकर पील कर लिए हैं और अब इन्हें हम मोटे वाले कद्दूकस से ग्रेट कर लेंगे। और हाँ, रेसिपी को पूरी देखिएगा, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ देखने के लिए। तो यहाँ पर हमने दोनों kacche aalu को अच्छे से ग्रेट कर लिया है और हमने इनको मोटे वाले साइड से ग्रेट किया है। जैसे कि आप देख रहे हैं जो लच्छे निकले हैं हमारे आलू के वो काफ़ी मोटे-मोटे हैं। तो अब हम इन्हें दो से तीन पानी अच्छे से धो लेंगे टंकी के नीचे ले जाके, या आप इन्हें पानी के अंदर ही ग्रेट कर सकते हैं। मैंने इनको सूखा ग्रेट करा है और दो से तीन पानी यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। इनका जो भी स्टार्च था वो निकाल दिया और एक्स्ट्रा पानी भी मैंने यहाँ पर निकाल दिया। तो ये लच्छे अब बिल्कुल सूखे हैं, तो इन्हें अभी रखते हैं एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, पैन में यहाँ पर तीन चौथाई कप मैं पानी डाल रही हूँ, यानी कि एक कप से थोड़ा कम मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, पूरा एक कप भरकर पानी नहीं ले रही हूँ। दो kacche aalu के लिए इतना ही पानी बहुत है। तो यहाँ पर पानी को हमें थोड़ा सा पहले गर्म होने देना है। और देखिए जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं पानी हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें जो हमने आलू के लच्छे ग्रेट करके रखे थे वो यहाँ पर ऐड करने हैं। तो आलू के लच्छे ऐड हो गए हैं। हमें इन लच्छों को थोड़ा सा यहाँ पर पकाना है इसी पानी के अंदर। साथ में ही हमें इनको पकाने के लिए थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इससे हमारे आलू के जो लच्छे हैं वो जल्दी पकेंगे। और साथ में ही एक चम्मच यहाँ पर कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है। कोई भी कुकिंग ऑयल आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए आलू के जो लच्छे हैं हमारे वो अच्छे से यहाँ पर पक गए हैं। तो हमने यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट इन्हें अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका लिया है और ये साथ में गल भी गए हैं। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया आधा कप chawal ka aata। हमने यहाँ पर तीन चौथाई कप पानी लिया था, उस हिसाब से आधा कप chawal ka aata लिया है। और गैस की फ्लेम अब हम यहाँ पर कर देंगे बंद, यानी कि गैस को हमें यहाँ पर चालू नहीं रखना है, बंद स्टेज पर ही हमें थोड़ा सा इसको लच्छों के साथ इस तरीके से मिक्स कर देना है आटे को। अभी ये थोड़ा मिक्स है और थोड़ा मिक्स नहीं है, पर ये देखिए बहुत अच्छे से लच्छों में बाइंडिंग आ रही है। तो अब इस मिक्सचर को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक आटा लगाने वाले बर्तन में, यानी चौड़े मुँह के बर्तन में, जिसमें हम आटा वगैरह लगाते हैं। अब इसमें हम हल्के टिंट के लिए एक टुकड़ा अदरक का ग्रेट कर कर ऐड कर रहे हैं, कद्दूकस करके, यानी आप कूट कर भी कर सकते हैं। एक हरी मिर्ची बारीक कट कर कर ऐड कर रहे हैं तीखे के लिए, और बिल्कुल थोड़ा सा डाल रहे हैं हरा धनिया। बहुत कम चीज़ों के साथ, बहुत कम मसालों के साथ झटपट ये आसान और स्वादिष्ट नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है एकदम कम समय में। तो यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने कुटी हुई मिर्च ले ली है, एक चौथाई चम्मच ही मैं यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ और साथ में ले रही हूँ बिल्कुल एक पिंच अजवाइन, जिसको मैंने पहले हाथ पे अच्छे से रगड़ लिया था, जिससे कि जो फ्लेवर है, इसका खुशबू है वो बहुत अच्छी आए और डाइजेशन के लिए तो ये फ़ायदेमंद है, सभी को पता है। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स देते हुए हम इसका एक डो लगा लेंगे, यानी इसे एक आटे की तरह लगा लेंगे। बहुत आसानी से और झटपट ये आटे की फॉर्म में आ गया। ये देखिए बढ़िया सा हमारा आटा लग के तैयार हो गया। अब हाथों को धोकर मैंने थोड़ा सा चिकना कर लिया है, ग्रीस कर लिया है, जिससे जो मिक्सचर है हाथों पे चिपके ना। तो रोटी जितना पेड़ा लेकर मैंने इस तरीके से इसको पहले गोल कर लिया है, फिर हथेली से दबाकर इसे चपटा कर लेंगे और हथेली पर ही इसे दोनों साइड से ठोक ठोक के इस तरीके से टिकिया की शेप दे देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर बोर्ड पर भी इस तरीके से इसको चारों तरफ से गोल गोल कर कर इसे शेप दे सकते हैं। बाकी आप अपनी पसंद से कोई भी शेप दे सकते हैं इस नाश्ते को। तो आज मैं इसको देने वाली हूँ ये शेप, और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी टिकिया बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने पैन चढ़ाया है और बहुत कम तेल के साथ हम Crispy चटपटा नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हार्डली मैंने दो से तीन चम्मच तेल लिया है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं है। और टिकिया को हमने इसके अंदर कर दिया ऐड। तो जब एक साइड से अच्छे से कलर चेंज कर ले तो दूसरी साइड से हम इसको पलट देंगे। हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई के बीच में रखना है, क्योंकि हमने इसमें चावल आटा मिक्स किया है और चावल आटा मिक्स किया है तो हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही यहाँ पर शैलो फ्राई करना है। और आप देख सकते हैं कितना कुरकुरा, कितना Crispy कलर आया है, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अलट पलट कर मैंने इसे दो से तीन बार में अच्छे से Crispy कर लिया, कुरकुरा कर लिया और यहाँ पर अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और ये देखिए तेल भी पैन में एज it is बना हुआ है और नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया।
तो ये।
देखिए हमारे नाश्ते का फाइनल लुक। घर में अगर मेहमान आ गए हैं, अचानक से समझ में नहीं आ रहा क्या करें, तो झटपट दो kacche aalu से आप ये नाश्ता बना सकते हैं, या फिर सुबह शाम की चाय के साथ इस नाश्ते को बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। बिल्कुल भी समय नहीं लगता इस नाश्ते को बनाने में। और देखिए बिल्कुल भी इसने तेल ऑब्जर्व नहीं करा है, बिल्कुल सूखा सूखा नाश्ता है। एक पीस मैं आपको यहाँ पर तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से कुक हुआ है, ऊपर से कुरकुरा है और अंदर से बेहद चटपटा है और कम मसालों के साथ बना है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर दीजिएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.